नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Oppo F nineteen versus Moto G forty Fusion का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Oppo F nineteen में six point three one inch जबकि Moto G forty Fusion में six point six eight inch की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Oppo F nineteen में two point nine one inch जबकि Moto G forty Fusion में two point nine nine inch की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Oppo F nineteen में zero point three one inch जबकि Moto G forty Fusion में zero point three eight inch की थिकनेस मिलती है, जो कि Oppo F nineteen से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो Oppo F nineteen में एक सौ पचहत्तर ग्राम्स जबकि Moto G forty Fusion में दो सौ पच्चीस ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि Oppo F nineteen से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Oppo F nineteen में A M O L E D जबकि Moto G forty Fusion में I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही Oppo F nineteen में बीस रेशियो नौ जबकि Moto G forty Fusion में बीस दशमलव पाँच रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Oppo F nineteen में six point four three inches जबकि Moto G forty Fusion में six point eight inches मिलती है। Display resolution Oppo F nineteen में ten eighty by two thousand four hundred और Moto G forty Fusion में ten eighty by two thousand four hundred sixty मिलता है। Screen to body ratio Oppo F nineteen में चौरासी दशमलव तीन आठ प्रतिशत जबकि Moto G forty Fusion में पिचासी दशमलव चार तीन प्रतिशत मिलता है। बात करें P P I density की तो Oppo F nineteen में चार सौ नौ पिक्सेल प्रति इंच जबकि Moto G forty Fusion में तीन सौ पचानवे पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि Mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Oppo F nineteen में चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, depth camera, macro camera देखने को मिलता है। और Moto G forty Fusion की बात करें तो इसमें भी हमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera, depth camera देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में नौ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Oppo F nineteen में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि सात डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Moto G forty Fusion में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले C P U, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। G P U की बात करें तो Oppo F nineteen में Adreno six hundred ten जबकि Moto G forty Fusion में Adreno six hundred eighteen मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Oppo F nineteen में Qualcomm Snapdragon six hundred sixty two और Moto G forty Fusion में Qualcomm Snapdragon seven hundred thirty two G मिलता है। बात करें रैम की तो Oppo F nineteen में छह गीगाबाइट की रैम मिलती है जबकि Moto G forty Fusion में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चार गीगाबाइट छह गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Oppo F nineteen में एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है जबकि Moto G forty Fusion में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें चौंसठ गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Oppo F nineteen में अप टू दो सौ छप्पन गीगाबाइट्स जबकि Moto G forty Fusion में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android we eleven देखने को मिलती है। बैटरी Oppo F nineteen में पाँच हज़ार एम ए एच जबकि Moto G forty Fusion में छह हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Oppo F nineteen में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें Moto G forty Fusion की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि चार गीगाबाइट रैम चौंसठ गीगाबाइट स्टोरेज के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो
दोनों फोन में सात फायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में OPPO F nineteen आगे है, मेन कैमरा में Moto G forty Fusion आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Moto G forty Fusion आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note ten Pro है जो कि सत्रह हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये में मिलता है। दूसरा Xiaomi Redmi Note ten है जो कि बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। तीसरा Realme eight है जो कि तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme eight Pro है जो कि सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।